नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि युनी एंजाइम टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है। युनी एंजाइम टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। युनी एंजाइम टैबलेट के अंदर सिंथेटिक डाइजेस्टिव एंजाइम मौझूद होते हैं। नहीं बना पाता है। तब डॉक्टर टैबलेट की फोरम में सिंथेटिक डाइजेस्टिव एंजाइम लेने की सलाह दे सकता है। युनी एंजाइम टैबलेट शरीर के पाचन तंत्र को मजबूत बनाती है। और कार्गोहाइडरेट, फैट और प्रोटीम को शरीर में अच्छी तरह से पचाने में मदद करती है। इसके अलावा युनी एंजाइम टैबलेट भूक को भी बढ़ाने में मदद करती है। और जिन व्यक्तियों को पेट भरा-भरा हुआ महसूस होता है। उन व्यक्तियों के लिए भी युनी एंजाइम टैबलेट बहुत ही फायदेमंद होती है। युनी एंजाइम टैबलेट का उपयोग पेंक्रियाज के रोगों में, कई प्रकार के पेट के रोगों में, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, भूख पढ़ाने के लिए और जिन व्यक्तियों को सीने में जलन रहने की समस्या रहती हैं, उन व्यक्तियों को भी क्या युनी एंजाइम टैबलेट वजन को बढ़ाती है या नहीं, देखिए युनी एंजाइम टैबलेट सीधे तौर पर वजन को नहीं बढ़ाती है, युनी एंजाइम टैबलेट केवल आपकी भूख को बढ़ा कर और पाचन तंत्र को मजबूत बना कर वजन को बढ़ा अब हम डिसकस करेंगे कि युनी इंजाइम टेबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। युनी इंजाइम टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। इंजाइम टेबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में युनी इंजाइम टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। लिवर और किड्नी की कोई बीमारी होने पर युनी इंजाइम टेबलेट की खुराग घटानी पर सकती है। इसलिए लिवर और किड्नी की कोई बीमारी होने पर इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं युनी इंजाइम टेबलेट को ले सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं के लिए युनी इंजाइम टेबलेट का सेवन करना रेक में डेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका युनी इंजाइम टेबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है करें तो अटनर को वीडियो को वीडियो प्लीज ऑवार आपको ले अगरे ले ऩॉ 씨 फॉस्ट आपको प्रशे लेडियो